हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे E S E C H T ten के बारे में। ई सी एच और टी टेन जो खेला जाएगा उनके बारे में। E C H T ten Australia के बारे में। ये खेला जाएगा एस ए एन और ए डी डी एस के बीच। एस एन ए और ए डी डी के बीच जो मुकाबला होगा वो होगा इंडियन समय अनुसार आज ही शाम को, यानी आज ही दोपहर को साढ़े बारह बजे। आज ही दोपहर को जो साढ़े बारह बजे मुकाबला खेला जाएगा उसको प्राइज की बात करें तो इतना रखा गया है। इस प्राइज को हासिल कराने वाले बैट्समैन या हासिल कराने वाले बॉलर या हासिल कराने वाले ऑलराउंडर कौन होगा, और इस बैट्समैन को हासिल के साथ साथ कौन सा बॉलर है जो हमारे पास खंडित कर कर विभाजित कर कर दे सकता है, और कौन सा ऑलराउंडर दे सकता है, कौन सा विकेट कीपर दे सकता है, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आप लोगों के सामने करेक्ट टीम पर क्लिक किया हूँ। करेक्ट टीम पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में पांच विकेट कीपर है। पांच विकेट कीपर में से किसी भी विकेट कीपर का खास प्रदर्शन नहीं है। एक विकेट कीपर का जो है एस मोहम्मद एक मुकाबले के लिए हैं पचपन पॉइंट दिए हैं। और स्ट्रॉन्ग के हिसाब से देखा जाए तो ए डी डी एस का प्लेयर है, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। आपस में दोनों हेड टू हेड मुकाबले एक खेले हैं। एक मुकाबले में ए डी डी एस जो है एक जीते हैं और यहाँ पर एस ए एन जो है ये हारे हैं। और ये एक मुकाबले खेले हैं, अच्छे खासे प्रदर्शन किया है। इन दो विकेट कीपर में से आप लोग किसी भी विकेट कीपर को ट्राई कर सकते हैं, वो भी आप अपने तरीके से, क्योंकि ए डी डी एस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। एस एन ए जीतने का चांस दस परसेंट है, ए डी डी एस का जीतने का चांस नब्बे परसेंट है। अब आते हैं बैट्समैन में। बैट्समैन में आने से पहले मैं आप लोगों को पिच रिपोर्ट बता देता हूं, ताकि आप लोग एक अच्छा खासा टीम क्रिएट कर लें। पिच रिपोर्ट की बात करें तो पिच जो है बैटिंग पिच है, गुड पर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ छियालीस बनेगा। वेन्यू श्री ब्राउन क्रिकेट ग्राउंड लाहौर ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा, लीवर ऑस्ट्रेलिया में। लीवर जो ऑस्ट्रेलिया में मुकाबला होगा, इस मुकाबले में देखिए इम्पोर्टेंट जयसनी का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं और एक मुकाबले खेले हैं नहीं, तीन मुकाबले में 245 पॉइंट दिए हैं, लाजवाब किए हैं। टी चमन एडी है, एक मुकाबले दो तीन मुकाबले में अच्छे खासे प्रदर्शन किए हैं। बी मरे अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहा है, एल को ठीक ठाक है। ये चार जो है बैट्समैन लाजवाब प्रदर्शन किए हैं। पांचवा कैंडो के है, ये जो है लकर, ये पार्ट टाइम पूरे दो तीन मुकाबले में छः विकेट निकाले हैं। बी मर जो है ये भी बॉलिंग करते हैं, इसलिए इन चार बैट्समैन में से पांच बैट्समैन में से किसी भी बैट्समैन को आप अपने तरीके से ले सकते हैं। फिलहाल देखिए अगले मैच में भी अच्छे खासे ये प्रदर्शन कर कर आया है और अभी फ़िलहाल को खेलने का चांस इनका पूरा पूरा मिलने वाला है। अब मैं आप लोगों को ऑलराउंडर सेक्शन में बात करता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले मैं आप लोगों को ये जानकारी दे देते हैं, स्ट्रॉन्ग और स्पिनर यानी पेसर और स्पिनर में से कौन सा ज़्यादा विकेट निकालेगा। देखिए यहाँ पर पेसर और स्पिनर दोनों को सपोर्ट मिलता है, लेकिन स्ट्रॉन्ग की दृष्टि से ए डी डी एच है जीतने के चांस। और यहाँ पर देखिए हाई स्कोर करीबन दो सौ सैंतालीस एक सौ तिरसठ के आसपास बना है। लो स्कोर की बात करें तो अंठानवे पर ऑल आउट हो चुका है। कभी अच्छे स्कोर बन सकता है, कभी लो स्कोर बन सकता है, इसलिए आप इसे अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं मैन रन सिलेक्शन परसेंट काफ़ी आया है, लेकिन इसे हर कोई इक्यानवे है इग्नोर करके जाएगा। डी वेस्ट अच्छा खासा प्रदर्शन किया, एक मुकाबले में सत्तर पॉइंट दिया है। आय सभी अच्छे खासे हैं किया है, ठीक ठाक ऑलराउंडर है, आप लोग अपने हिसाब से इन्हें रख सकते हैं। एन पर ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहा है, फिलहाल के लिए अच्छे खासे उम्मीद इनसे लगा सकते हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन कर सकता है। अब यहाँ पर देखिए मैं आप लोगों को ये चार ऑलराउंडर के बाद देखिए पांचवा ऑलराउंडर के रूम में कौन रहने वाला है। पांचवा ऑलराउंडर के रूम में मैं आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ, सिलेक्शन परसेंट लो है लेकिन अच्छे खासे रिकॉर्ड हेड टू हेड में आ सकता है। अब यहाँ पर देखिए इम्पोर्टेंट जो है उनके बारे में बात कर लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए इम्पोर्टेंट बॉलर सेक्शन में आते हैं। बॉलर सेक्शन में इम्पोर्टेंट बॉलर के रूप में रहेगा एफ क्यू, अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहा है, तीन मुकाबले में छः विकेट निकाले हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहा है। एस सब अगर सिलेक्शन परसेंट कम है, तीन मुकाबले में चार विकेट निकाला है, अच्छा खासा प्रदर्शन किया है। एन एम एन ये भी स्पिनर है, ये भी ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहा है, बॉलिंग से विकेट निकाल रहा है। ये बैट खास प्रदर्शन नहीं किया है, सिलेक्शन परसेंट काफ़ी आएगा। एस वन इन सब बॉलर का जो है रिकॉर्ड अच्छे हैं, रिसेंट के फॉर्म में अच्छे खासे प्रदर्शन किया है और खेलने का पूरा पूरा अगर मौका मिलेगा तो इसे अपने टीम में रख सकते हैं, ये भी आप अपने तरीके से। अब यहाँ पर देखिए इम्पोर्टेंट जो है, मैं यहाँ पर पांच बॉलर लेने के बाद देखिए मैं टीम क्रिएट कर कर आप लोगों को बताते हैं। टीम क्रिएट करने के बाद देखिए यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो है उनके बारे में मैं आप टीम क्रिएट करता हूँ। देखिए इनका रिकॉर्ड मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। अब मैं टीम क्रिएट कर कर बताता हूँ। टीम में सबसे पहले मैं जेसन और एस मोहम्मद का लूँगा। अब बैट्समैन में देखिए इन दोनों में से मैं एक को लूँगा, एस मोहम्मद को लूँगा। अब बैट्समैन में टी वेस्टर्न जैक्सन को लूँगा, बी मार को अच्छा खासा है इसे लिया हूँ। अब इन्हें लेने के बाद देखिए इम्पोर्टेंट जो है कैप्टन को लिया हूँ। अब ऑलराउंडर सेक्शन में आता हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन में इम्पोर्टेंट ऑलराउंडर के रूप में मैं यहाँ पर लूँगा वेंदुसा, अच्छे खासे हैं, डी ओ एस ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा। इन्हें लेने के बाद देखिए दो विकेट कीपर जो है बेस्ट ऑलराउंडर को मैं अभी फ़िलहाल के लिए ले रहा हूँ। ये दो ऑलराउंडर लाजवाब प्रदर्शन करता है। अब मैं बॉलर सेक्शन में आता हूँ। बॉलर सेक्शन में इंपॉर्टेंट बॉलर के रूप में रहने वाले हैं। बी मैच ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा। इन्हें लेने के बाद देखिए इम्पोर्टेंट जो है ये मैं बॉलर को ले लेता हूँ। हैवन सिलेक्शन परसेंट लो है, लेकिन अच्छा खासा प्रदर्शन करने का उम्मीद और संभावना है। मैंने चार बॉलर को रखा हूँ, ध्यान से देखिएगा, मैं चार बॉलर को रखा हूँ। चार बॉलर लेने के बाद दो ऑलराउंडर रखा हूँ, दो ऑलराउंडर लेने के बाद चार बैट्समैन रखा हूँ, यहाँ पर एक विकेट कीपर रखा हूँ। अब मैं नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए कैप्टन और वाइस कैप्टन, हर कोई कैप्टन जो है सेफ कैप्टन आप लोग देना चाहते हैं तो सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन के रूप में कौन रहने वाला है। देखिए सेफ कैप्टन ये रहेगा, सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन के रूप में ये रहेगा। लेकिन मैं यहाँ पर देखिए बी मैच को वाइस कैप्टन दूंगा, सिलेक्शन परसेंट लो है, लेकिन मैं कैप्टन से कुछ अलग ट्राई करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मैं कैप्टन जो है तो कुछ अलग तरह से कर रहा हूँ। यहाँ पर बैटिंग पिच है तो इसलिए मैं बैट्समैन को पहले कैप्टन दूंगा। यहाँ पर मेरा कैप्टनसी के रूम में रहने वाला है जी ओ एस, बारह परसेंट सिलेक्शन है, और वॉइस कैप्टन के रूम में यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो है बी मास्टर को वॉइस कैप्टन दिया हूँ। सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। फिलहाल के लिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।